Hello dear students of class 8, welcome to ZENITH GURU. मैं हूं nikkipandit और आज यहाँ पे हम करने जा रहे हैं light चैप्टर का mind map. ओके, सो पूरे चैप्टर को हम विद इन 10 मिनट्स कोशिश करेंगे कि हम 10 मिनट के अंदर अंदर पूरा चैप्टर बाइंड अप कर सके। ओके, सो देखो ये जो पूरा चैप्टर है ये कैसे क्लासीफाई किया गया है, reflection of light, types of images, law of reflection and colour of light. तो इस पूरे चैप्टर को इन 4 पार्ट्स में कंप्लीट किया गया। सबसे पहले बात करते हैं reflection of light. So basically अगर हम कोई चीज देख पा रहे हैं, अगर आप ये वीडियो देख पा रहे हो, ठीक है, तो just because of reflection of light, क्योंकि light क्या करती है, बाउंस बैक होती है। पहले light आपकी स्क्रीन पे पड़ेगी, फिर वहां से रिफ्लेक्ट होगी, ठीक है, और आपकी आंखों में जाएगी, तो आप उस चीज को देख पाओगे। अगर बाउंसिंग बैक ऑफ light नहीं होता है, ठीक है, तो हम चीजों को नहीं देख पाते क्योंकि रिफ्लेक्शन नहीं होगा। समझ में आया? So what is reflection of light? Bouncing back of light. Bouncing back of light को हम क्या कहते हैं? रिफ्लेक्शन कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल ये एक सरफेस है, यहाँ से light आई, इस पे टकराएगी और फिर यहाँ से क्या हो जाएगी, बाउंस बैक हो जाएगी। तो जो light आती है उसको हम कहते हैं इंसिडेंट रे, ठीक है, जो light जाती है उसको हम कहते हैं रिफ्लेक्टेड रे। क्लियर? अब इसकी वजह से देखो टाइप्स ऑफ इमेजेस बनते हैं। तो टाइप्स ऑफ इमेजेस कौन कौन से होते हैं? रियल इमेज हो सकता है, वर्चुअल इमेज होता है एंड लेटरल इमेज होता है। Real, virtual and lateral. So real image वो इमेज होता है जो हमें स्क्रीन पे ऑब्टेन होता है, जो हमें स्क्रीन पे देखने के लिए मिलता है, that is the real image. जो हम मिरर में देखते हैं उसको हम वर्चुअल इमेज कहते हैं, साथ ही साथ वो लेटरल इमेज भी होता है। तो लेटरल इमेज कैसे है? लेटरल इमेज का मतलब होता है लेफ्ट का राइट, राइट का लेफ्ट। जब आप खुद को मिरर में देखते हैं तो आप ये देखते हैं कि जो आपका यहाँ पे अभी जो भी लेफ्ट हैंड है तो वहां पे आपको राइट दिखेगा, अगर आपका राइट हैंड है तो वहां पे आपको लेफ्ट दिखेगा। मतलब लेफ्ट की चीजें राइट में दिखेंगी और राइट की चीजें लेफ्ट में आपको मिरर में दिखाई देंगी। So that is the lateral, ठीक है, उसको क्या कहते हैं हम? लेटरल इन्वर्जन कहते हैं। इसके बाद हमें इस चैप्टर में दो लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन भी पढ़ना है। कौन से दो लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन है? Angle I is equal to angle R and ये same, sorry, incident ray, reflected ray and normal all lie in a same plane. तो ये दो लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन है। फिर उसके बाद हम कलर ऑफ light की बात करेंगे कि बेसिकली जो light होता है, व्हाइट light, वो स्प्लिट हो जाता है 7 कलर में and that is called spectrum. ठीक, सो यहाँ पे सबसे पहले तो light की स्पीड के बारे में जानो, स्पीड ऑफ light.
Speed of light is 3 into ten raise to the power 8 metre per second. इतनी होती है light की स्पीड। समझ में आए कितनी होती है light की स्पीड? इतनी ज्यादा होती है light की स्पीड। क्लियर है? ओके, नाउ अब हम यहाँ पे लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन पढ़ रहे थे। लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन, तो लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन में दो लॉ है। पहला है angle I is equal to angle R और दूसरा है incident, reflected and normal all lie in a same plane. सबके सब कहाँ पे लाई करते हैं? सबके सब सेम प्लेन पे लाई करते हैं। और इसकी वजह से पता ही क्या होता है, हमें मल्टीपल इमेजेस भी देखने के लिए मिलते हैं। फॉर सपोज कि अगर हमने मिरर लगाया, अगर हमने दो पैरेलल मिरर लगा दिए तो हमें इनफाइनाइट इमेज देखने के लिए मिलेगा। ठीक है, यहाँ पे समझो, इमेजेस के बारे में समझते हैं सबसे पहले। अगर हमारे पास पैरेलल मिरर है तो ये क्या करेगा, हमें इनफाइनाइट इमेजेस बना के देगा। और अगर यही मिरर 45 डिग्री के एंगल पे है तो हमें कितने इमेजेस मिलेंगे? ओनली 3 इमेजेस। तो ये दो चीजें याद रखनी थी आपको इमेज में कि अगर पैरेलल मिरर्स होंगे तो इनफाइनाइट इमेज देखने के लिए मिलेगा और अगर 90 डिग्री पे है तो हमें 3 इमेजेस देखने के लिए मिलेंगे। क्लियर? ऑलरेडी बता दिया है कि टाइप्स ऑफ इमेजेस कौन कौन से हैं। रियल जो कि हमें स्क्रीन पे देखने के लिए मिलता है, वर्चुअल जो हम मिरर में दिखता है, और लेटरल इन्वर्जन क्या होता है, लेफ्ट का राइट, राइट का लेफ्ट दिखना। समझ में आया? क्लियर है? ये सब प्लेन मिरर की बात करते हैं। अब जो प्लेन मिरर है बेसिकली ये सब क्या है, प्लेन मिरर के बारे में बात की जा रही है। सो प्लेन मिरर हमें किस तरीके का इमेज फॉर्मेशन कराता है इसके बारे में जानते हैं। Image formation by plane mirror. Okay, now image formation by plane mirror. तो यहाँ पे क्या है कि इक्वल डिस्टेंस जहां पे हम खड़े रहते हैं मिरर में भी उस उतने ही डिस्टेंस पे इमेज का फॉर्मेशन होता है। ठीक है, सेम साइज रहता है, पहली चीज, सेम साइज सेम डिस्टेंस। ठीक है, सेम साइज रहेगा, सेम डिस्टेंस रहेगा, लेटरल इन्वर्जन बनेगा। ठीक है, यानी कि लेफ्ट का राइट और राइट का लेफ्ट हो जाता है। इसको हम क्या कहते हैं, लेटरल इन्वर्जन। ये सारी चीजें हमें कहाँ पे देखने के लिए मिलती है, प्लेन मिरर में देखने के लिए मिलती है। अब अगर हम स्फेरिकल मिरर की बात करें स्फेरिकल मिरर की बात करें तो स्फेरिकल मिरर में हम दो मिरर की बात करते हैं, concave mirror and convex mirror. Concave mirror and convex mirror, ठीक है, इन दो मिरर्स की हम बात करेंगे, सिर्फ यहाँ पे क्लासिफिकेशन हमने किया। इसके बाद क्या है, colour of light. So colour of light में क्या है, यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे कलर ऑफ लाइट। सो ये एक प्रिज्म है, जैसे ही इस प्रिज्म पे व्हाइट लाइट पास होगी, ठीक है, तो यहाँ पे क्या हुआ, मीडियम चेंज हुआ, तो रेज आ रही थी, यहाँ से बेंड होगा और फिर यहाँ से निकल जाएगा। तो ये जो व्हाइट लाइट का स्प्लिटिंग होता है in seven colour, this is called spectrum. ठीक है, dispersion of white light into seven colour is dispersion. समझ में आया, क्लियर है? इसको हम कैसे करते हैं, विबग्योर, यानी कि वॉयलेट है, इंडिगो है, ब्लू है, ग्रीन है, ऑरेंज है और रेड। ठीक, तो ये सारे के सारे कलर्स होते हैं जो हमें व्हाइट लाइट में देखने के लिए मिलते हैं। अब इसके बाद हम बात करेंगे, किसके बारे में बात करेंगे, स्ट्रक्चर ऑफ आई के बारे में बात करेंगे। यहाँ पे कुछ इसके पार्ट्स के बारे में जानेंगे। तो ये पूरा स्ट्रक्चर है आई का, जो हमारा आई है वो कुछ इस तरीके से हमें दिखता है। ठीक है, इसको लेबल किया गया है, आपको लेबलिंग आनी चाहिए। तो ये पूरा आई है, देखो यहाँ पे क्या है, सबसे पहले दिस इज, इसको क्या बोलेंगे हम, ये क्या है, सिलरी मसल्स। ये क्या है, सिलरी मसल्स। देन यहाँ पे iris, lens, cornea, retina and optic nerve. Basically optic nerve क्या करता है, जो भी चीज़ हम देखते हैं वो हमारे ब्रेन तक पहुंचाने का काम करता है, तभी हमारा ब्रेन उस चीज़ को याद रख पाता है। ठीक है, रेटिना पे क्या होता है, इमेजेस का फॉर्मेशन होता है, राइट। आइरिस है, लेंस है, ये सब क्या करते हैं, लाइट को कितने अमाउंट में एंटर करवाना है ये इसको देखते हैं। यस, तो ये पूरा का पूरा फंक्शन है आई का, इसके सारे के सारे पार्ट्स आपको पता होने चाहिए। ओके, तो यहाँ पे हमने अपना ये चैप्टर जो था हमारा लाइट वाला, उसको हमने फिनिश किया है विद इन टेन मिनट्स। ये हमारा mind map था। आई होप कि आपको सारी चीज़ें क्लियर हुई होंगी। ऐसे ही लेक्चर्स के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। बाकी मिलेंगे हम नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए पढ़ते रहिए। Thank you so much.